अब हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज डी और ये एक्सरसाइज डी किसके रिलेटेड है? पजेसिव प्रोनाउन से रिलेटेड है, ठीक है? तो on page number 18 exercise D fill in the blanks with suitable pronouns. First, the book belongs to Sonam. ये बुक सो, सोनम से बिलोंग करती है। इट इज डैश, तो क्या आएगा? इट इज हर्स, यानी एच ई आर एस, वो उसकी बुक है, तो इसलिए यहाँ पे हर्स आएगा, ठीक है। Next, the farm house on the hill is dash. We go there every summer. The farm house on the hill is, यहाँ पे देखो हम लोग जाते तो वो हमारा ही फार्म हाउस हुआ, तो यानी आंसर आएगा ours. The farm house on the hill is ours. We go there every summer. Next, these cows belong to Anandi and me. They are dash. ये स्कार्फ्स है वो आनंदी और मेरे है, तो ये हमारे लिए हमारे है, यानी आवर्स आएगा, ठीक है। Next, I brought those pens. They are, मैंने ये पेन लिए हैं तो ये मेरे हैं, तो यहाँ पे आएगा mine. My mother gifted that tie to my brother. मेरी मम्मी ने वो मेरे भाई को गिफ्ट की थी। इट इज डैश. अगर मम्मी ने उसके भाई को दिए थे तो वो उसके तो हो गए नहीं, तो उसके भाई के ही हो गए, इसलिए यहाँ पे आएगा हिज, ठीक है। Six, whose shirts are this? Are they dash. यहाँ पे पजेसिव प्रोनाउंस है, ये पहले तो पूछ रहे हैं कि ये किसके शर्ट्स है, और फिर आपको पर्टिकुलर पूछ रहे हैं आर दे योर्स, ये सारे आपके हैं, यानी यहाँ पे आएगा योर्स, क्योंकि पजेसिव है, पजेसिव प्रोनाउन का यूज करना है। यहाँ पे बिलोंगिंग से रिलेटेड है। ये शर्ट्स किसके हैं? ये आपके शर्ट्स है, ऐसा पूछ रहे हैं, यानी यहाँ पे योर्स आएगा। Next, Renu borrowed my crayons. She had given dash to the poor child she saw on the road. ये, अ, रेनू ने मेरे क्रेयॉन्स बोरो किए। क्यों किए? क्यों, क्योंकि उसने वो उसके क्रेयॉन यानी हर्स आएगा। She had given hers उसके जो क्रेयॉन थे वो उसने पुअर चाइल्ड को दे दिए थे, इसीलिए, ठीक है। The rabbit ran into burrow. Is that burrow dash? इसमें क्या पूछ रहे हैं? रैबिट्स के बारे में बात हो रही है, यानी धेर्स आएगा, ठीक है, देर नहीं आता, धेर्स आता है पजेसिव प्रोनाउन में। T H E I R S, theirs. Next, is if my sister does not get a new toy she will take dash. अगर मेरी बहन को नया खिलौना नहीं मिला तो वो मेरा ले लेगी, यानी कि mine, M I N E. ये बिलोंगिंग से रिलेटेड सारे क्वेश्चन, सारे फिल इन द ब्लैंक्स है, इसलिए ये वाले सारे प्रोनाउंस का यूज हो रहा है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना? Very good. Last one, it is for Rahul to decide, the decision is, यहाँ पे राहुल के बारे में बात हो रही है तो हर तो आ ही नहीं सकता, इसलिए आंसर is his. ठीक है, समझ में आ गया सारा? ओके, तो आज का आपका होमवर्क क्या है? Exercise A, exercise B, exercise C, और मैंने जो पूरा लेसन एक्सप्लेन किया था वो, एंड exercise डी, वो आपको सॉल्व करनी है, ठीक है। और सारा एक्सप्लेनेशन आपको ध्यान से पढ़ना है कि ताकि आपको सारा आ जाए, ठीक है। और ये सारी एक्सरसाइज आपको टेक्स्ट बुक प्लस नोटबुक दोनों में लिखनी है, ठीक है। Have a nice day.